पिछली बार भी CBSC का पहला एक्जाम था अचारे कुलम का जिसमें 99.2% आयुशने ले करके और अचारे कुलम को गौरोप प्रदान किया इस बार पूरे देश में 18 लाख बच्चे CBSC की दस्वी कक्षा की परिक्षा में बैठे और उसमें 13 बच्चों ने 499 नमबर लिये हैं 25 बच्चों ने 498 नमबर लिये हैं और उसके बाद में 497 नमबर लेने वाले बच्चों में आचारे कुलम का भी जो मेरे दाईयोर बैठा है दिव्यान सु मोहन बच्चा उसने 497 नमबर ले करके और पूरे देश में तृती ये शेणी में अपना नाम दर्ज करा करके आचारे कुलम को गौरोप प्रदान किया है शिक्षा और संसकारों का ये पावन प्रवाः पूरे देश में आगे बढ़े और इसलिए हम यहां विद्या भ्यास के साथ योगा भ्यास कराते हैं और उसका सबसे बड़ा एक्जाम पाल ये दिव्यांशो बेटा है जो CBSC की जो परिक्षा हुई उसमें तो इसने गौरोप प्रदान किया ही है योग का कंपिटिशन जो CBSC में हो उसमें भी प्रथम स्थान लिया इसने भी लिया और पूरे आचारे कुलम ने भी लिया और योग के साथ साथ हार एक्टिविटी में और सबसे बड़ी बात है जीवन में आहार विचार वानी विभार स्वभाव के स्तर पर दिव्यता है जो हम देखना चाते हैं कि खाली एकेडमिक्स में बच्चे आगे ना हो उनकी भीतर वो मानविय भुले वो जीवन के स्रेष्ट उच्चा आदर्श वो जीवन के स्रेष्ट मर्यादाएं परंपराएं जो हम अपने बच्चों में विद्यार्थियों में युवाओं में दे खेत्र बच्चों में से 14 बच्चे हमें हमारे देट में बेटियां मेरे सामने जो खड़ी भी बेटियां है उसमें बेटियां करीब साथ तो साथ बेटियां और साथ ही बेटे बराबर है दोने को साथ बेटियों ने और साथ बेटों ने 95% से ज़्यादा 96, 97, 98% तक नमबर प्राप्त किये हैं और 90% से उपर 28 बच्चों ने जो है इसमें अंक प्राप्त किये हैं और 75% से ज़्यादा 73 बच्चों ने कुल 76 बच्चों का इस बार का सीबेसी का अचारी कुलम का रिजल्ट है और हमारा प्रयास रहेगा कि अगली बार पुरे देश में टोपर जो बच्चा है वो आचारे को लमका हो और मार्क्स प्राप्त करना यह एक प्रकार की हम कसोटी मानते हैं यह एक मापदन इसके साथ साथ हम ऐसे विद्यारती तियार कर रहे हैं जो भावी भारत का नित्रत्व करने में सक्षम होगे उनमें सामाजिक आर्थिक धार्मिक आध्यात्मिक व्यवसाईक नित्रत्व करने का सामर्थ्य हो उस तरह से हम अपने विद्यार्थियों को विद्या के साथ-साथ अलग-अलग प्रकार की कुशलताओं में भी निशनात बना रहे हैं और हमारा सपना यही है कि 2040-45 भारत विश्व का सामजिक आध्यात्मिक आर्थिक त्रिष्टी से नित्रत्व करें और उसके लिए नित्रत्व करने वाले विद्यार्थि हम आचारी कुलम, पतंजरी गुरु कुलम, वहिदी गुरु कुलम के माध्यम से पतंजरी विश्व विद्याले के माध्यम से तयार करें यह हमारा सिक्षा का संकल्प है इसमें हमारे आचारी कुलम के डारेक्टर स्री एलार सेनी जी और हमारी प्रिंसिपल मैडम मेहता जी और आदने भेहम लितंबरा जी और जितने भी हमारे यहां के टीचर्स हैं आचारी गण हैं उन सब ने बहुत पुशार्थ किया है और सबका हम अभिनंदर करते वे गोर्वानवित महसूस करते हैं कि जो संकल्प लिया हमने उस सिख्षा के क्षेत्र में आचारी कुलम ने ये नए केर्थिमाद बढ़ाए सिख्षा के क्षेत्र में हमारी दो योजनाई हैं एक आचारी कुलम को पूरी देश में विस्तार देना अभी इसी वर्ष हमने राची में आचारी कुलम सुरू किया है जो कि डे बोर्डिंग है और अभी थोड़ी गर्मी जादा है और जो अभी तुफान आया उसके वज़े इस तरह का हमने एक पूरा शिलूल बनाया है कि बच्चे वहीं रहें वहीं उनका ट्यूशन हो वहीं पर उनका सारी आगे की तैयारी हो वहां इस वार हमारे 600 बच्चों का वहां पर प्रवेश हम ले चुके हैं और वह भी जैसे आचारी कुलम पतंजली योगपीठ की में आप देख रहे हैं ऐसे ही वहां पर एक और भव्या आचारी कुलम हमने बनाया है और भारती शिक्षा बोर्ड आजादी के 70 वर्षों के बाद दूरू स्रेश्ठतम आधोनिक शिक्षा और स्रेश्ठतम वैदिक शिक्षा हमारी प्राचीन रिशी ज्यान परंपरा जो आध अध्यातमिक शिक्षा पद्धती भारत में चला करती थी और 1835 में इंडियन एजुकेशन एक्ट बना करके मैकाले ने पाप किया और हमारी भारती शिक्षा पद्धती को धुस्त कर दिया था हम जो पतंजली योगपीट को वैदिक शिक्षा बोर्ड बनाने की जो अनुमत करके स्रेश्ठतम आधुनिक शिक्षा और स्रेश्ठतम वैदिक शिक्षा दे करके जो वर्ड सिटीजन बनाने की हमारी योजना है हम उसको आगे बढ़ाएंगे और हजारों विद्यालेयों को हम भारतीय शिक्षा बोर्ड के माध्यम से जोड़ेंगे अभी हमारा CBSC से एफिरेशन चल रहा है आने वाले समय में पूरा देश देखेगा कि CBSC से भी स्रेश्ठ आधरशोर मुल्यों के साथ हम एक नए बोर्ड को आगे बढ़ाएंगे वक्त लगेगा हमें इसमें 10-15 साल लेकिन आगे CBSC का भी कंपिटिशन वो भारती सिक्षा ब वाले विद्यार्थी कैरियर की द्रिश्टी से व्यवसाइक द्रिश्टी से अपने फ्यूचर की द्रिश्टी से जीवन के किसी भी क्षेत्र में आगे कदम बढ़ा सकते हैं और यहां पर भी हम 10th के बाद और 10th से पहले भी उनको special तैयारी कराते हैं जिसे कि आगे वो IIT म मेडिकल में, इंजिनियरिंग में जो है अलग-अलग ख्षेत्रों में वो अपना कैरियर बना सकते हैं आने वाले समय में सीविल सर्विसिस से ले करके तकनीक एक्षेत्र में आचारे कुलम के विद्यार्थी एक नाय इतिहास बनाएंगे और उसको भी देश देखेगा और खांस बात यह है कि हम यहाँ अब जैसे दिव्यान सुई है इसने संस्कृत में भी हंडर्ड मार्क्स लिए साइंस में भी हंडर्ड मार्क्स लिए सोशल साइंस में भी हंडर्ड मार्क्स लिए और इंग्लिस में भी और टेक्नोलोजी में तो एक साथ संस्कृत से ले करके और सारे आधुरिक विशों का समाविश और संस्कृत तमारी आनिवार्य है